चैत्र मास की शुप्ल प्रतिपदा को गुरी परवाय या वर्ष प्रतिपदा या उगादी युगादी कहा जाता है इस दिन हिंदू नववर्ष का आरंभ होता है गुरी का अर्थ विज़पता का अख होता है कहते हैं शालिवाहन ने मिठी के सैनिकों की सेना से प्रभावी शत्रूों, शक्क का पराभव किया भारत एक ऐसा देश जहां हार सम्प्रदायों के लोग रहते हैं और सभी सम्प्रदायों के अपने तियोहार और उनका आपना विशेश धार्मिक महत्व है दो अप्रेल से जहां चैत्र नवरात्र आरंभ हो रही है साथ ही इस दिन यानि चैत्र मास के शुकल पक्ष की प्रतिपदा को हिंदू नववर्ष की शुरुआत होती है उसी दिन गुडी पर्वा का पर्व मनाया जाता है गुडी पर्वा 2022 प्रतिपदा ते थी दो अप्रेल को रात 11 बच कर 58 मिनट तक प्रतिपदा ते थी रहेगी महिला इस नान के बाद इस दौरान घर के मुख्यदवार को आम के पत्तों और फूलों से सजाती है घर के एक हिस्से में गुडी लगाई जाती है फिर लोग भगवान ब्रम्हा की पूजा करते हैं और गुडी फेहराते हैं गुडी फेहराने के बाद भगवान विश्नु की पूजा की जाती है कई लोगों की माननेता है कि इसी दिन भगवान श्री राम ने बाली के अत्याचारी शासन से दक्षिन की प्रजा को मुक्ती दिलाई बाली के तरास से मुक्त हुई प्रजा ने घर-घर में उत्सव मना कर ध्वज, गुरी प्वहराए आज भी घर के आंगन में गुरी खड़ी करने की प्रधा महराश्ट्रा में प्रचलित है इसलिए इस दिन को गुरी परवा नाम दिया गया गुरी परवा के दिन इस दिन लोग घरों की साफ सफाई करते हैं और घर के मुख्यद्वार पर रंगोली बनाते हैं इस दिन मुख्यदवार पर आम के पत्तों से बना हुआ बंधनवार भी लगाया जाता है इस खास दिन में महिलाएं अपने घर के बाहर गुड़ी लगाती है ऐसी मान्यता है कि गुड़ी की पूजा करने से घर में सुक समरिंधी आती है लोग घरों की सफाय कर रंगोली, बंधनवार आदी से घर, आंगन एवं दर्वाजों को सजाते हैं घर के आगे एक गुड़ी यानी जंडा रखा जाता है इसी में एक बर्तन पर स्वास्तेक चिन बनाकर उस पर रेशम का कपड़ा लपेट कर उसे रखा जाता है गुड़ी को विजे का प्रतिक मान का उसकी पूजा की जाती है